हेलो स्टूडेंट्स तो ज्ञान सागर का चौथा पाठ बातूनी और प्रश्न उत्तर शुरू करते हैं। तो पाठ में से जो प्रश्न उत्तर हैं, जो कि आपने अपने नोटबुक में करने हैं, उन प्रश्नों को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है, लेखक ने सज्जन को क्या काम करने के लिए कहा और क्यों कहा? ठीक है? तो इसका उत्तर देखिए। लेखक ने सज्जन को एक कागज़ देकर कहा कि लिफाफा लेकर इस कागज़ को उसमें रखकर पता लिखकर डाक में छोड़ देना, क्योंकि उस शाम लेखक को एक लिफाफा ज़रूरी छोड़ना था। वह बाहर निकले तो पोस्ट ऑफिस बंद होने का समय हो रहा था और सामने से सज्जन साइकिल पर जाते दिखे तो लेखक ने सोचा काम जल्दी हो जाएगा। ठीक है तो इसलिए उन्होंने उनको वो कागज़ दे दिया था ताकि जल्दी काम हो जाए। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़े। नेक्स्ट प्रश्न है, सज्जन ने राजू से लिफाफा क्यों मांगा? सज्जन ने राजू से लिफाफा क्यों मांगा? तो राजू याद है आपको कौन था? तो सज्जन ने राजू से लिफाफा इसलिए मांगा क्योंकि वह किताबों का एजेंट था। उन्होंने सोचा कि इसके पास ज़रूर लिफाफा होगा और राजू में एक अच्छी बात यह भी थी कि यदि उसके पास कोई चीज़ हो तो फ़ौरन दे देता था। तो इसीलिए मांगा, क्योंकि अगर उसके पास होगी चीज़, वैसे तो किताबें, जो किताबों का एजेंट होते हैं उनके पास ये चीज़ें होती हैं और वो देने से कभी मना भी नहीं करता था, इसलिए सज्जन ने राजू से लिफाफा मांगा। ठीक है, तो ये उत्तर आपका दूसरा है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लोग आम तौर पर दूसरों से यह प्रश्न क्यों पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं? तो इसका उत्तर, लोग आम तौर पर दूसरों से यह प्रश्न इसलिए पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं, यह असल में आदमी को रोककर बात करने की भूमिका होती है ना, इसलिए कि किसी तरह पहले रोके तो बात तो तब शुरू होगी, है ना। तो ये तीसरा प्रश्न का उत्तर। ठीक है, चलिए, अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़े। यहीं से आपने ये प्रश्न उत्तर जो है वो कर लेने हैं। लेखक ने घर से बाहर जाने का कौन सा रास्ता लेने का फैसला किया और क्यों? ठीक है तो लेखक ने घर से बाहर जाने का कौन सा रास्ता लेने का फैसला किया और क्यों? बेचारे डर के मारे अब कहाँ से जाने लग गए थे? लेखक ने घर से बाहर जाने के लिए उस रास्ते को छोड़कर जहाँ सज्जन का घर बीच में पड़ता था, अब आधा मील का चक्कर लगाकर जाने का फैसला किया, क्योंकि वह सज्जन जहाँ भी मिल जाते थे तो लेखक का बहुत समय बेकार की बातों में बर्बाद कर देते थे। ठीक है? वो तो डर के मारे जाते थे ना कि कहीं वो मिल ना जाए, अब तो घबरा ही जाते थे जहाँ भी मिल जाता था। ठीक है? तो ये है प्रश्न चार का उत्तर। क्लियर? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमने देखिए पांचवा प्रश्न भी हमने कर लिया था। ये मैंने कहा था किताब में ही, वैसे भी हमने डिस्कस कर लिया था, किताब में ही आपके सामने जो पंक्तियाँ हैं उनको देखो, है ना, वो ये भी हमने डिस्कस कर लिया था बातचीत के लिए। डन, ठीक है। अनुमान और कल्पना, तो भाषा की बात हम, हमने करनी थी। तो भाषा की बात तो चलिए व्याकरण की बात है, है ना। तो चलो भाषा की बात, पहला प्रश्न देखिए भाषा की बात में आया, पाठ में से कोई दस संयुक्त अक्षरों को ढूंढकर उन्हें शब्दकोश के क्रमानुसार लिखिए। तो देखिए संयुक्त अक्षर हम पहले भी कर चुके, संयुक्त व्यंजन याद रखिए, हमने अभ्यास सागर में हमने किया है संयुक्त व्यंजन। तो संयुक्त अक्षर, तो संयुक्त अक्षर इसमें भी है ना, उसको हमने ढूंढकर लिखना है। तो हमारी किताब में देखिए काफ़ी सारे संयुक्त अक्षर पाठ में से ढूँढने ना, तो कोई दस ढूँढने हैं, लेकिन एक बात, यहाँ दस यूँ ही नहीं उठा के लिख देने आपने, आपने दस पहले ढूंढ के रफ नोट में लिखने हैं, फिर उसको क्या करना है, उसको कैसे लिखना है आपने, क्योंकि आगे क्वेश्चन में क्या दिया है, उन अक्षरों को ढूंढकर आपने शब्दकोश के क्रमानुसार लिखना है। तो पहले तो ये पता हो कि संयुक्त अक्षर कौन से हैं, भूल तो नहीं गए आप, हैं। संयुक्त अक्षर देखिए, जिसमें हमने कहा था संयुक्त अक्षर वो होते हैं जिसमें पहले व्यंजन में स्वर नहीं होता है और अगले में होता है, यानी कि जिसमें एक आधा अक्षर होता है और फिर पूरा, है ना? तो वो वाले, जैसे हमारे पाठ में आए, देखो सज्जन सज्जन व्यक्ति, सज्जन आया ना, सज्जन शब्द, पोस्ट पोस्ट तो पोस्ट में क्या है? पोस्ट में आधा स और ट आ गया और सज्जन में भी आधा ज फिर पूरा ज, है ना? तो एक आधा होना चाहिए और अगला पूरा होना चाहिए, ठीक है? तो वो वाला हमने ढूंढना, यानी आधे अक्षर वाले, ठीक है? तो इसमें चिट्ठी भी है तो हम पहले ना वो दस अक्षर ढूंढ लेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं तीन चार बता देती हूँ। जैसे मान लो मैंने पोस्ट ढूंढ लिया, सज्जन ढूंढ लिया, चिट्ठी ढूंढ ली, ठीक है? ऐसे ही दस पूरे कर लूँगी, लाइन से लिख लूँगी। अब आपने यहाँ पे तब लिखना है जब आप अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी कैसे लिखते हैं हम। हम पहला वर्ण, पहला जैसे इंग्लिश में भी देखते हो, पहला अल्फ़ाबेट देखते हो, ए से स्टार्ट है तो हम ए वाला पहले लिखते हैं, देन बी वाला, देन सी वाला। अगर ए ए वाले सेम हैं तो हम क्या करते हैं, उसका नेक्स्ट अल्फ़ाबेट देखते हैं, ठीक है। ऐसे हिंदी में है, हमने देखना है कि पहले कौन सा आएगा। अब आपको स्वर और व्यंजन इससे याद होने चाहिए, अ आ इ ई ये सारा करके फिर क ख ग करके, है ना। जैसे आप देखो मैंने पोस्ट, सज्जन और चिट्ठी मान लो तीन ढूंढे, तो पोस्ट में प पहले आता है, नहीं प पहले आएगा, स पहले आता है कि च पहले आता है चिट्ठी का, क्योंकि इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है ना, एक जैसे है ही नहीं, है ना। तो वो आपने देखना है कौन सा आता है। तो स तो देखो बाद में ही आता है, ठीक है, तो च आता है पहले, तो चिट्ठी यहाँ पर पहले, फॉर एग्जांपल मैंने तीन बोला ना, मैंने ढूंढे, तो यहाँ चिट्ठी आ जाएगा, फिर पोस्ट आ जाएगा, फिर सज्जन आएगा, ठीक है। तो मैंने लगा दिया ना शब्दकोश के क्रमानुसार कि पहले ये। तो अब इसके अलावा आपके पास और भी होंगे, आपने ऐसे ही नहीं लिख देना, आपने पहले टेन जो वो ढूंढने हैं, फिर आपने फर्स्ट फर्स्ट उसके पहले पहले वाले अक्षर देखने हैं, फिर उसको अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी आपने उसको रखना है कि च वाले पहला आना चाहिए, स वाला पहला आना चाहिए, ट वाला पहला आना चाहिए कि क वाला पहला आना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आपने टेन लिखने हैं। क्योंकि टेन अक्षर आप कौन से ढूंढ रहे हैं ये तो मैं नहीं बता सकती ना, दस अक्षर आप कौन कौन से ढूंढ रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो ये करेंगे, इसमें थोड़ा सा टाइम आपका लगेगा, लेकिन करिएगा ज़रूर, मज़ा आएगा। प्रश्न दूसरा, भाषा की बात में नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द पाठ में से ढूंढ कर लिखिए। तो देखिए पाठ में तो अंदर का देखो बाहर आया था ना, जैसे ही मैं बाहर निकलता, ठीक है, जैसे ही तो साहब मैं बाहर निकला, ऐसे ऐसे शब्द आए थे, तो अंदर का विलोम यहाँ क्या आ जाएगा? बाहर। पाताल का आकाश आ जाएगा। विस्तार यहाँ पर लिखा हुआ था पाठ में संक्षेप, विस्तार का क्या लिखा था? संक्षेप। पुण्य का पाप, ठीक है, ये बुक में से ढूंढ कर मैंने तो बता ही दिया आपको, तो आप शब्द देखकर आप ज़रूर लिखें, स्पेलिंग बिल्कुल ठीक लिखें, ठीक है। अब प्रश्न तीसरा देखिए, नीचे दिए गए शब्द समूहों में से विशेषण व विशेष्य शब्द अलग अलग करके लिखिए। अब देखिए, इसके लिए पहले विशेषण और विशेष्य पता होना चाहिए। हालाँकि कुछ हद तक हम कक्षा छठी में भी पढ़ चुके हैं विशेषण और विशेष्य। चलिए फिर दोहरा लेते हैं। एक मैं आपको बता देती हूँ कि विशेषण क्या होता है। देखिए, किसी भी संज्ञा या सर्वनाम शब्द की जब हम विशेषता बताते हैं तो उसे विशेषण कहते हैं। और विशेष्य क्या है? विशेष्य क्या है? जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। चलिए मैं उदाहरण देती हूँ। मैं बात कर रही हूँ कि कृष्ण अच्छा है, ठीक है, कृष्ण अच्छा है। अब विशेषता क्या हुई? क्वालिटी क्या है? अच्छा। अच्छा क्या होगी? क्वालिटी यानी विशेषण, ठीक है, वो अच्छा है। अगर मैं बोलूँगी कि कृष्ण नालायक है, तो नालायक भी यहाँ पर विशेषता ही आ जाएगी। उसमें क्वालिटी चाहे वो बुरी भी हो, बुरी है अच्छी है, कोई भी गुण है ना उसके अंदर, वो सब विशेषण के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। कृष्ण काला है तो काला भी विशेषण में ही आ जाएगा। लेकिन मैं कह रही हूँ कृष्ण काला है या कृष्ण अच्छा है, तो कृष्ण अच्छा है तो विशेषण क्या हो जाएगा? अच्छा। विशेष्य क्या, किसके बारे में बात कर रही हूँ मैं? कृष्ण के बारे में, तो विशेष्य आ जाएगा कृष्ण, ठीक है। तो ऐसे ही मैं अगर बोलूँगी देखो फूल सुंदर है, तो सुंदर क्या होगी? विशेषता होगी, तो वो विशेषण आ जाएगा सुंदर। सुंदर है क्या, कौन है सुंदर, वो विशेष्य हो जाएगा। फूल सुंदर है तो फूल यहाँ पर विशेष्य हो जाएगा, ठीक है, फूल यहाँ पर विशेष्य हो जाएगा। क्लियर है? चलिए तो सामने देखेंगे अब, अगर वैसे मैं चलो रफली आपको बता देती हूँ कि इसके कितने भेद है, क्योंकि ये बहुत टाइम लगा के पढ़ने वाला टॉपिक है। तो गुणवाचक विशेषण में क्या क्या आ जाता है, जिसमें हम उसके आकार, प्रकार या उसके अच्छाई, बुराई जो भी है, काला है, मोटा है, गोरा है, छोटा है, ठीक है, कुछ भी कहें वो गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आता है। फिर एक इसके चार भेद है ना, संख्यावाचक विशेषण। तो संख्यावाचक विशेषण में क्या रहता है? संख्या से पता चल रहा है ना, काउंटिंग काउंटिंग, ठीक है। तो अगर मैं कहूँगी चार बच्चे खेल रहे हैं तो चार क्या हो गया, वो संख्यावाचक विशेषण में आ जाएगा, ठीक है। विशेष्य क्या आ जाएगा, बच्चे, ठीक है। तो ऐसे ही हमारा रहता है परिमाणवाचक विशेषण। तो परिमाणवाचक में आ, क्या आता है, जिसको हम नाप तोल सकते हैं, है ना, जिसका हम मेजरमेंट ले सकते हैं, जिसको हम तोल सकते हैं, ठीक है, वो हमारा परिमाणवाचक विशेषण में आ जाएगा, है ना। जैसे मैं कहूँगी, अगर मैंने काउंट कर, अगर मैंने ठीक है बता दिया, जैसे हाँ मुझे थोड़ा दूध देना, तो थोड़ा क्या है, अनिश्चित परिमाणवाचक। और परिमाणवाचक क्या हो गया, अगर निश्चित परिमाणवाचक है तो एक किलो दूध बोलूँगी ना, तो निश्चित परिमाणवाचक, क्योंकि दूध को हम मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही परिमाण सार्वनामिक विशेषण, तो सार्वनामिक विशेषण में भी क्या रहता है कि हमारा पहला जो है वो सर्वनाम होता है, तो सार्वनामिक विशेषण रहता है, ठीक है। तो चलिए अब हम देखें यहाँ पर विशेषण क्या है। अच्छे दोस्त, तो यहाँ विशेषण क्या हो जाएगा, अच्छे। तो अच्छे कौन है, दोस्त है, तो दोस्त यहाँ आ जाएगा, दोस्त विशेष्य हो जाएगा। आपकी चिट्ठी, तो आपकी क्या है, विशेषण, और चिट्ठी क्या है, विशेष्य, ठीक है। चिट्ठी विशेष्य, हम चिट्ठी के बारे में बात कर रहे हैं, आपकी चिट्ठी, तो ये आ जाएगा हमारा सार्वनामिक विशेषण में। हमारे चाचा, विशेषण क्या है, हमारे, और विशेष्य क्या है, चाचा, तो ये भी परिमाणवाचक सॉरी सार्वनामिक विशेषण आ जाएगा। इतनी बात, कितनी बात, इतनी, बहुत ज़्यादा, थोड़ी, है ना, तो ये हमारा परिमाणवाचक में आ जाएगा विशेषण में। तो यहाँ आएगा इतनी, और विशेष्य क्या है, बात। यहाँ भला आदमी, तो भला विशेषण है, भला कौन है, आदमी है, तो आदमी विशेष्य हो गया। क्लियर है। तो अच्छे दोस्त यहाँ आ जाएगा, आपकी चिट्ठी यहाँ आ जाएगा, हमारे चाचा, इतनी बात, भला आदमी, ठीक है। पर इस धोखे में नहीं रहना कि पहला वाला विशेषण होता है दूसरा वाला विशेषण, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ये तो इन्होंने सिर्फ दो शब्द ही लिखे हैं, अगर पूरी पंक्ति लिखी होती है तो कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन मूल्य, देखिए, आपने इससे क्या सीखा? ये नोटबुक में नहीं करना है, ठीक है? जीवन मूल्य, हम कोई भी पाठ पढ़ते हैं तो हम कुछ ना कुछ सीखते हैं उससे, ठीक है? तो क्या वैल्यूज़ आपने सीखी? यह मैंने बहुत संक्षेप में लिखा है। उन्होंने लगभग आधा घंटा इस विवरण में लिया। तो वो कौन कह रहे थे? लेखक ने कहा ना कि मैंने तो ये कम लिख के बताया आपको पाठ, लेकिन उन्होंने तो आधा घंटा इस बात को बताने में लगाया। तो पहला प्रश्न है, ज़रूरत ये ज़्यादा बोलने के क्या परिणाम हो सकते हैं? ज़रूरत से ज़्यादा बोलने के क्या परिणाम हो सकते हैं? बताइए, यहाँ से आएगा। ज़रूरत से ज़्यादा बोलने के क्या परिणाम हो सकते हैं? बताइए। तो ज़रूरत से ज़्यादा बोलने का क्या परिणाम हो सकता है? व्यक्ति बोरियत महसूस करता है, समय बर्बाद होता है है ना? और आपकी छवि भी खराब होती है, आपकी इमेज भी दूसरे के सामने खराब होती है। तो बातचीत या बोलना भी एक कला है, इस विषय पर अपने विचार बताइए। तो मैंने आपको पाठ पढ़ता, पढ़ाते पढ़ाते ही बताया था कि ये जो वे ऑफ़ टॉकिंग है, ये भी एक टैलेंट है कि कब हमें कौन सी बात करनी चाहिए, है ना? तो हम किसी की शादी में गए और हम वहाँ पर कुछ मरने मरने की बातें करते तो कितना बुरा लगेगा। अगर हम किसी के शोक उसमें गए हैं और वहाँ पर हम हँसी मज़ाक और चुटकुले सुनाने लग जाएँ तो बहुत बुरी बात होती है। तो बातचीत करना भी एक कला है, एक टैलेंट है, ठीक है? तो वे ऑफ़ टॉकिंग जिसको कहते हैं, तो बातचीत करने का तरीका वो बहुत मायने रखता है, क्योंकि बातचीत अगर आप अच्छे से बातचीत करते हैं और आपको पता है कि कहाँ कौन सी बात कहनी है तो आपका काम कहीं पे आप गए हैं, कोई काम आपने बना, बनाना चाहते हैं कि कोई काम आपका ज़रूरी है तो वो हो जाएगा। अगर आपको बातचीत करने की कला नहीं है, आप गुस्से से कहेंगे, क्रोधित होकर कहेंगे तो आपकी बनी बनाई बात भी बिगड़ जाएगी, ठीक है? फॉर एग्ज़ाम्पल आप दुकान में जाते हैं तो दुकान में जाकर यदि आप दुकानदार से कोई चीज़ मांगते हैं या दिखा, दिखाने के लिए कहते हैं तो कई दुकानदार बड़े अच्छे से बोलते हैं, लो जी, देखने में क्या जाता है है ना? देखने में क्या जाता है, देख लो, देखने के थोड़ी ना पैसे हैं, लेना नहीं लेना आपकी मर्ज़ी, है ना? लेकिन कई दुकानदार बोलते हैं, आपने लेना है तो बात करो, नहीं तो चलो आगे। तो क्या करते हैं, वो दुकानदार दुकान में, उस दुकान में हम नेक्स्ट टाइम नहीं जाते हैं और तो उसकी दुकानदारी होगी ना ख़राब। नहीं तो हम लोग क्या करते हैं, और जो अच्छे से बात करते हैं उस दुकान में हम बार बार जाना चाहते हैं। तो यही है कला बात करने की, ठीक है?
कुछ करने के लिए तो कुछ आप भी करिए। कहानी बातूनी को नाटक रूप में लिखकर उसका कक्षा में मंचन कीजिए। तो कक्षा तो अब घर में लग रही है तो घर में कीजिए मंचन। अपने भाई बहनों के साथ नाटक कीजिए, है ना? व्यंग्य कथाएँ पढ़िए और अपनी मनपसंद व्यंग्य कथा कक्षा में सुनाइए। तो आप घर पर ही कोई व्यंग्य कथा इस तरह की पढ़िए, ठीक है? और पढ़ेंगे तो रीडिंग हैबिट भी बढ़ेगी। चलिए तो अब ये हमारा पाठ चार जो है पूर्ण रूप से समाप्त होता है। प्रश्न उत्तर सुंदर हैंडराइटिंग में आप नोटबुक में करेंगे और बाकी प्रश्न उत्तर पेंसिल से आप बुक में करेंगे, ठीक है? चलिए, फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो के साथ। Till then, bye and thank you.